एक वार आपने लारे कुटा पढ़ गिया जिना आपने डोड़िया दोड़िया थार चपना ही लार रहेगी और क्यों भाई के और कोई हो मिल जाओ लेकिन लंगोट यार नहीं मिलना थी हाथ पढ़ दोड़ कर नहीं पोल घोल दे बर जेटी सुदामा जी ने कहा कि या मेरा मित्र रहता है गाव वाला ने सोचा होगा भई कोई नाम क्या है भई तुमारे मित्र का अरे मित्र का नाम है कृष्ण बोले ये तो हमारे नात को द्वारी कादिश भगवान को ये उच्छा बोलता है हसी आई लोगों को देख सुदामा की दीन दसा इधर तो ये तो करणा निदी की बात लेकिन इधर गाम के लोग मसने लगे सुदामा जी के उस जो है इस्तती को देख करके रोचा बोलते वे देख करके उसी समय में बताते हैं एक दयालू वेक्ति को दयाई उसने भगवान के महल का रस्ता बताया और भगवान के द्वार पर सुदामा जी गए द्वारपालों को कहा जाकर के बोलो कि तुमारा मित्र आया है सुदामा भगवान के पास में जो ही ये संदेश पहुँचा कि महराज दौर पे एक बड़ा दीन ब्रामन खड़ा है जिसके सरीर पर वस्त्र पहने हुए तो है लेकिन वे बड़े लीर चीर है नाम क्या बता रहा है भगवान बोलते हैं कि बता वता आप उन्हों नाम सुदामा बोलते ही भगवान तो नंगे पेरों सुदामा जी को लेने के लिए दोड़ पड़े महराज आज प्रत्वी भी आनम दित है प्रत्वी नाद भगवान दीना नाद मित्र से गले मिलने के लिए जाते हैं बड़े आदर के साथ में लेकर के भगवान आते हैं स्वयम के सिंगासन पर विराजमान करते हैं रुखमनी को बोलते हैं जाओ आज मेरे मित्र के चरण प्रक्षालन कर लें इसलिए जारी पराद लेकर के आओ लेकिन वो जारी पराद कब लेकर का आए इतने में सुदामा जी ने क्या कर दिया पता को भगवान ने क्या किया है सुदामा जी के दीन दसा को देख करके करुणा निधी रोए भगवान के नेत्रों से प्रेम भरे आशू बरसे हैं दुख भरे भी आशू बरसे है बोले सुदामा मुझे याद क्यों नहीं किया जो चरण जल से दोने थे वो चरण भगवान ने अपने अस्रु धाराओं से सुदामाजी के दो दिये पुस्पों की बरसाद करिवानों देउताओं ने भक्त वसल भगवान की जरण बड़ी प्रेम बड़ी आपस में चर्चा होती है बोले मित्र तुम्हें याद है वो बच्पन की बात है हमारी गुरु माता ने चणे दिये थे अरणिया लाने के लिए वन में हम चले थे बारिस आ गई तुम भी एक ब्रिक्ष पर चड़ गए हम भी पास ही के एक ब्रिक्ष पर चड़ गए सर्दी भी बहुत थीर सर्दी में भूख कुछ ज़्यादा ही लगती है पता है न आपको तो उस समय मुझे भूख लगी आई तो मैंने बोला सुदामा वो चणे कहा है तो तुने बोला वो चणे तो रस्ते में कहीं पढ़ गई तो मैंने बोला ये तेरे दांत कहा है से बोल रहे हैं तो ने कहा है ये दांत बोल रहे हैं सर्दी से किट-किटा रहे हैं तो मेरे बंट के जो चणे थे ना मेरे इससे के वो तुँ खा गया उसी कारण से श्रीक शय हो गया क्या हो गया? तू दरित्र हो गया लेकिन आज सुदामा vita तुम हमारी सरण में आए हो अब कोई दरित्रता में नहीं रहोगे भगवान स्री कृष्च्ण सुदामा जी से ऐसी बातें करते हैं उनको बड़े आदर से प्रसाद कराते हैं और उसके बाद में भगवान बोलते हैं सुदामा तुम आए हो ना तो मेरी भावी ने कुछ ने कुछ मेरे लिए जरूर बेजा होगा बेजने की बात कहीं सुदामा जी ने अपनी काक दबानी चालू करी कि पोल में खुल जाए कि इतना बड़ा महल माड़िया इसके और मेरे इन चीवडों से क्या होगा चीवडे माने पोया जो गटिया क्वालिटी के चावल होते हैं उनका पोया बनता है लेकिन भगवान के भोग लगाने के बाद में कैसी हो जाती है बहुत अच्छी हो जाती है तो जोहीं वो भगवान ने पोट ली काग में से निकाली फटा तो था यह दोती का कपड़ा वो लीर चीरो रहा था ता कुछ तो जमीन पर गिर गए भगवान ने एक मुट्टी भर करके अरोगी दूसरी मुट्टी भी अरोगी तीसरी मुट्टी अरोगने लगे रुकमणी जी ने हाथ बकड़ा बोले माराज ये क्या कर रहे हो दो लोग तो दे दी अब क्या वाकिरा है क्या करोगे कहां जाओगे भगवान ने कहा मद भगता यत्र गायंती तत्र तिष्टामी नारद मैं कहां रहता हूँ मैं संत मात्मों के रदे में भगतों के रदे में वास कर लूँगा मुझे रहने की जगा वो बहुत अच्छी लगती है देवी भक्तों कर दे मेरे लिए अच्छा है भगवान ने जो स्रिक्षैस्त है सुधामा उनके ललाड पर रेखाओं को बदल दिया और क्या कर दिया यक्षश्त्री बना दिया क्या बना दिया कुबेर जी के भी अधि पति याने कुबेर जी से भी श्रेश्ट उनको धन धान्य से परिपूरन कर दिया अब बोलो थोड़ी सी विनोत पर आ जाए सुदामा ने का भाईया तुमने तो अपनी बाबी के आलचाल फूच दिये तेरे कितने क्या ब्याह रखे हैं ये तो बता बगवान ने का हम संख्या नहीं बताएंगे हमारी एक-एक पत्नी आएगी आपको प्रणाम करेगी आशिरवात देते रहना और गिनती करते जाना सुदामा ने सोचा कि ये बहुत बड़ा राजा हो गया है सो सवासो ब्याव तो किये ही होंगे कम से कम इसने एक-एक राणी आई सुदामा जी ने पहले तो एक-एक राणी को साथ-साथ आशिरवात देना चलू किया कितना? साथ-साथ डैड़ सो दो-ईसो राणी आई तल तक तो वो साथ-साथ आशिरवात चले फिर सुदामा जी ने देखा लाइन तो भाई यह और यह पेंडरा तक है तो बोले अब सुदामा जी ने आसिरवादों में कटोती कर दी साथ की जगा अब तीन ही आसिरवाद दे रहे हैं और तीन देते देते ही हजार एक राणिया और आगे लेकिन वो की वो भीड सुदामा बोल रहा है करने यह एक बात बता यह आसिरवाद लेकर के वापस पीस्टे जाके खड़ी हो जाती गया बोले नहीं अभी तो इनका एक एक वारी नमबर मुश्किल से आ रहा है बता तो सही भाई कितनी है कि बोले गिनते जाओ बस कितनी है वो देखता तुम गिनते जाओ शुदामा जी ने तो बस अब गड़ा रुग गया माईक डंका नहीं था ने इसलिए गड़ा खराब हो गया तो उसके बाद में सुदामा जी ने तो केवल हाथ का यह सही सारा करना चलू कर दिया थोड़ी गर्दन इलावेर हाथ हाथ भी थोड़ी देर में जबाब दे दिया कि बूटे डोग रहे थे गर्दन भी बोले बता दे भाहिया कितने वगवान ने का 16118 ले सुदामा जी को तो जेंप आ गई एक बाद जेंतियों करके जड़ छिड़ करके उनको भगवान के अरे सुदामा जी ने का रहे मेरे तो एक है जो भी जीना हराम कर रहा तो 16118 को संबालता कैसे रेल रटकर तेरी लिला बड़ी विचित रहे भगवान ने का चलो को इनको यहीं से आसिरवात दे दो लेखिन एक बात है क्या सभी राणियों को आसिरवात जे यहां रहती है न जहां ही इनका निवास है वहाँ चल करके इनको आसिरवात दे हो ऐसा ही सब चाती है कि हमारे ही जहां रहती ही वहाँ पर हमारे भगत का सुदामा जी का पग मनना ह उनका पग हमारे चरण हमारे महलों में पढ़े सुदमा जी ने कहा ये राणिया सब एक साथ में डॉरमेटरी हॉल में रहती है अलग अलग रहती है बोले एक एक राणि के लिए शोड़ा-ऌड़ा बीगे का महल है सोड़ा बीगा का महल तो कितना समय लगेगा एक राणी के महल में एक दिन तो पका ही लगेगा सुदमा जी ने का मा था फोड लिया चाड़ी साल तो यह लग जाएंगे मुझे और पीछे बामनी का पता नहीं बच्चों का घर का क्या पता नहीं माराज तो बगवान ने गरुड जी के उपर पिठा करके सब मैलों को उपर से आसिरवाद दे बगवान ने का एक बात तो मान ले भाई क्या सब राणियां भोजन बना के ला रही वो तो कर ले कम सब अब वो सब राणियों की बात बोले 16108 का फिगर उनके दिमाग में फिट हो गया बोले माराज समा करो इतना जीम हूँगा तो मैं ब्रावन मर जाऊँगा तब सब राणियों के प्रसाद बनाएं उसमें से कण कण लिया और सुदामा जी को भोग लगाया चार-पांस दिन तक सुदामा जी वहां रहे लेकिन ब्रावन को आप बले ही जिमाओ बहुत समनी सा लेकिन दात गसाई ढंकी दे दिया करो जिमाने में तो बले ही आप फलका और दाली जिमादो दात गसाई में कंजु सिमत करो तो सुदामा जी को जिमाया तो बहुत लेकिन कनया ने एक भी मोहर नहीं दी वह ले आस लेकर के आया था मेरी पत्नीने वहां से गुदेल गुदेल जाओ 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 और उंची दुकान और फिका नाम तो बड़ा जोरदार है और तीन लोग का स्वामी कहलाता है लेकिन ब्रामन को जीमने का एक दक्षिन ही नहीं दे पाया मुह उतर गया सुदामा जी का रवाना हुए बगवान चोड़ने के लिए और आगे जाते चलो सुदामा मैं तुम्हें पहुचा दूँ फॉर्मल्टी मत कर भई यहीं बैठा रहे क्यों बेड तो एक रुपिय दिया नहीं तुम्हें लेकिन जब सुदामा जी वापस अपनी नगरी में आये और जहां सुदामा जी की जोंपडी थी वहाँ पर नौखंड का महल बना हुआ देखा तो एक वार तो सुदामा जी चक्रा गए कि हो नहो नगर निगम बाले आये हमारी जोंपडी को यहां पर अतिक्रमन मान करके एलो बेर क्यों लाउने जाओ लाउने जाओ एग यह लाउने लाउने लार लोग कब जो कर लियो पर इतने में क्या हुआ वो सुसीला सोला सक्यों के साथ में हात में सोने का थाल ली हुए आगे आगे ढोल बज रहे हैं और अपने पतिदेव को तिलक करने के लिए आ रही है सुदामा जी ने कहा रही है बैठने भी नहीं देगी क्या कौन आ रही है अब दो में ठाँ खाऊंजी कोई को निगा उन दे गई सुदामा जी को विश्वास होना ही नहीं कि सुदामा जी भी आज एड़ा पर अपर पर आप है पर वो जियों-जियों नेडी आई सुदामा जी भी खिशकने लगे उसने कहा प्राण नात रुके सुदामा जी बोले रहे आवाज तो हैंद यह लगे है है कट है बार है कट है कट है बार हम ही आगा थाड़ ले देख्यों रहे सुसिला तुम ऐसे कैसे हो गई यह इतना पदलाव बोले महाराज आपके जाने के बाद में तीन दिन के बाद क्या पता क्या गटना गटित होई जोंपड़ी वोंपड़ी कहीं गई यह महल कहां से बना यह दासिया कहां यह हमें तो कुछ नहीं पता सुदमाजिने मन ही मन भगवान को कारे वारे नहीं जानियोरे दयालू दीना प्राजकल उल्टी बात हो गई है समरा थारी माया रो पायो कोनी पार बाप फिरे उल्मनार बेटा लेली असामरारी माया ही तो है बापने तो बिचाराने साइकल माती बैटने को नहीं मिला है छोरा कहीं ले ली BMW ली कार और पिता जी तो कदे ढंगरी साइकल ली गोंदे कि असामरारी माया ही तो है तो भगवान की लिला बड़ी बिचित्र है माराज भगवान की लिला भगवान जाने संतोस बाई गांधी जोतपूर गो सेवा में सयोग 500 रुपए गुप्त सेवा 500 अंकुर जी सिंगल जोतपूर 500 जैप्रकाश जी सोनी जोतपूर 1100 रुपए कृष्णा जी फलोदी 1100 रुपए उमा जी सोनी जोतपूर 500 रुपए चंद्रकाश जी सोनी जोतपूर 1100 रुपए छोटी देवी गोदारा खांगता वालों की तरफ से 500 रुपए गहमरी बाई 2100 रुपए गुप्त सेवा जोतपूर 500 रुपए पुकराज जी डावोला की तरफ से गो सेवा में ग्यारा सु रुपए ओम प्रकाजी सोनी जोत्पुर वालों की तरफ से गो सेवा में और पान्सो रुपए बिजय लक्ष्मी चोहान जोत्पुर वालों की तरफ से और बाकी गुप्त सेवा में पान्सो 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 ग्यारा सु रुपए गुप्त सेवा में बोलिये गवमाता की, जोरूं बोलो जै, बोलिये भक्त वच्सल भगवान की, ये नाम बहुत अच्छा है, ग्यारा सुपे राम बजी बाई, कौन सा नाम है, एक हमारे खेड़ाप हम आते हैं, राम बजो बाई, और ये है राम बजी बाई, कितना बढ़िया नाम है, अब नाम बढ़ लई अच्छा रखा होगा, लेकिन वो नाम नहीं लेते हैं, एक छोरे का नाम हमने अभी MP में देखा, पता नहीं कहां देखा, एक नाम बहुत अच्छा था, लेकिन उसका लाड का नाम क्या है, काडू, मैंने का नाम क्यों बिगाड़ा भई इसका, राम बजन चोरे का नाम था, राम बजन, और बोलते क्या हैं, काडू, मैंने का क्यों नाम बिगाड़ी हो भई इनो, कि तो बढ़िया नाम है, राम बजन, राम बजन नाम मिले हो इसका, पांसो चवरलाल जी वाटी जोत्पुर, पांसो गुप्त सेवा, ग्यारा सु रुपे, कुसाल राम जी, बास्डव वालों के तरफ से, ग्यारा सु रुपे, गोविंद राम जी, गोदारा, बुरुंदा वालों के तरफ से, पांसो रुपे, नंद किसोर जी, वैश्नव, बुरुंदा वालों के तरफ से, पांसो रुपे, धना राम जी, गैलोत, इक्कीस रुपे, राम प्रसाजी सेंवर गोटन वालों की तरफ से, 11 सुरुपे अचला राम जी थोरी उंडू वालों की तरफ से, 11 सुरुपे पेमा राम जी प्रजापत गुंगा बाड मेर वालों की तरफ से गो सिवा में, बोलिये भक्त वस्ल भगवान की जई सुरुत देव ब्रामन की भी बात आती है साती सात में वर्णन आता है 21 वे नंबर सुरुत देव ब्रामन की कथा जनकपुरी में सुरुत देव ब्रामन था 20 नंबर तो है भक्त सुदामा जी का नहीं छंद नहीं बोल रहा हूँ मैं भक्तों की संक्या बोल रहा हूँ 20 नंबर पर संक्षिप्त भक्त सुदामा जी का आख्यान है 21 नंबर पर सुरुत देव ग्रामन की कथा है और चंद नंबर 20 है बिदुर जी माराज का देखो चंदों में अब थोड़ा आगे पीछे हो जाएगा लेकिन भक्तों का आकरम अलग है चंदों का आकरम अलग है बिद्दुर सदाई प्रेम माई भक्ति भाई सुत ये छिलकाखवाई वालुगाई प्रसनताई तद ये राजा भुजाई तजीसाई यान लाई दाम ये ऐसा गोविंदो प्रिपासिंदो दीन बंदो राम ये दुरियो धनको मेवात्याग्यो दुरियो धनको मेवात्याग्यो साक विदूर गर खाई सबसे ओंची प्रेम सगाई सबसे ओंची प्रेम सबसे ओंची प्रेम हुँ प्रेम के बसंदिप सेवाकी नी हाँ प्रेम के बसंदिप सेवाकी नी आप बने हरी नाई सबसे ओंची प्रेम सगाई सबसे ओंची प्रेम सबसे ओंची प्रेम है हो है हो है हो राज सुयग्य युदिष्थिर की नौ। राज सुयग्य युदिष्थिर की नौ। ता में जोट उठाई सबसे ओंची। फ्रेय में सगाई सबसे ओंची। जय हो। जोटे फल सबरी के खाए जोटे फल सबरी के खाए। प्रेय में भी बसर गुराई सबसे ओंची। अरिबो। वावा। वावा। अरिबो। प्रेम के बस अरजुन रत हां क्यो। प्रेम के बस अरजुन रत हां क्यो। फूल गाए ठकराई सबसे ओंची। जय हो। जय हो। सुर क्रोर इस लाए। नाही। सुर क्रोर इस लायक नाही। सुर क्रोर इस लायक नाही। कही दिकराउं बढ़ाई। सबसे ओंची। सबसे ओंची। तेमा सबाई ने जबसे ओंची। तेमा सबाई ने जबसे ओंची। कर दोजी में जगी कर दोजी दो भी कर दो जगी को जगी कर दो जगी एक पद संत के सोदास जी गाएंगे भव पार करो बगवान तुमरी शरण पड़े मारे बद रखर ट बड़े पर बड़े के पिसके में के शिक खरोड़े यूड़ी शरण परी शरण पर जोड़े बड़े केसे तुमरी शरण में आउं। केसे तुमरी शरण में आउं। केसे तुमसे लगन लगाउं। केसे तुमसे लगन लगाउं। रदय जगातो ध्यान। तुमरी शरण पड़े उधार करो भगवान। तुमरी शरण पड़े भावपार करो भगवान। तुमरी शरण पड़े। उधार करो भगवान। तुमरी शरण पड़े। तूमरी शरण पार करो भगवान। तुमरी शरण पड़े। जरण प्रशब्रण पड़े। तुमरी शरण प्रण पड़े जगवान। कुम हिश्यामल कृष्ण मुरादी राम तुम हिश्यामल कृष्ण मुरादी राम तुमी गणपतीत्र पुरादी तुम हिबने हनुमान तुमरी शरण पड़े उधार करो भगवान तुमरी शरण पड़े शरण पड़े भवपार करो भगवान तुमरी शरण पड़े उधार करो भगवान तुमरी शरण पड़े कर फे गुमरी शरण परियू कर दो करे लादे खरण तुमरी शररण प्रण अमर कंथ में दर्शन पाणू काया को में निरमल बनाऊं। ए प्रभूतया निधान तुमरी शरण पडे उथार करो भगवान। तुमरी शरण पडे शरण पडे शरण पडे शरण पडे उथार करो भगवान। तुमरी शरण पडे शरण पडे शरण पडे बोले शंकर भगवान की खेड़ापा रामधाम की स्री रामदाश्री महाराज की स्यदे अल्दाश्री महाराज की सब भक्त जनाओं की आज के आनंद की अढे शरण पडे शरण पडे अडिसा सकती रत पारे गुरु सारे शर्म नामे अडिसा सकती रत पारे गुरु सारे शर्म नामे में तो कीता जी रोगया गगारा आयो जी सत गुरु कुमा जी रेम प्यालो पायो सारे शर्म नामे अडिसा सकती रत पारे शर्म नामे अडिसा सकती रत पारे शर्म नामे कर दो कर दो कर दो कर दो